नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, अगर आप अपने बढ़ते हुए कर्ज से परेशान हैं, आपका लोन एन पी ए हो चुका है, बैंक आपको लगातार नोटिस भेज रहा है, बैंक आपके ऊपर वसूली का दबाव बना रहा है, इसको लेकर आप बहुत ज़्यादा तनाव में रहते हैं, परेशान रहते हैं कि हम अपने इस लोन से कैसे मुक्त हों, अपने इस लोन को हम कैसे जमा करें, लेकिन आपके पास पैसा नहीं है, जिसकी वजह से बैंक भी आपके ऊपर लगातार दबाव बनाता जा रहा है कि आप इस लोन की अदायगी करिए। लोन आपका पुराना हो चुका है, खाता एन पी ए हो चुका है, आपने कई ई एम आई मिस की है, जिसके चलते आपका खाता भी एन पी ए की कैटेगरी में चला गया है। तो अब आपके ऊपर बैंक बहुत ज़्यादा दबाव बना रहा है, आपको धमकी दे रहा है, आपको फोन कॉल्स के माध्यम से आपको नोटिस भेज करके कि हम नीलामी कर देंगे, फलाना कर देंगे, ढिकाना कर देंगे, जिसको लेकर के आप बहुत अधिक तनाव में रहते हैं, परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। आपका कर्ज कितना भी बड़ा हो, आपका लोन कितना भी पुराना हो, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बैंक की एक ऐसी स्कीम होती है जिसकी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, जिसके माध्यम से आप अपने लोन का चालीस से पचास परसेंट हिस्सा जमा करके ही आप ऋण मुक्त हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। एक ऐसा हम तरीका बताएंगे इस वीडियो में, जिसे फॉलो करके, जिसे अपना करके आप अपने ऋण से मुक्ति बहुत कम अमाउंट में पा सकते हैं। अब मान लीजिए आपका लोन पाँच से छह लाख रुपए बकाया चल रहा है, उस दशा में बैंक आपको नोटिस भेज रहा है, तो आप सिर्फ दो से ढाई लाख रुपए जमा करके अपने लोन से मुक्त हो सकते हैं, ऋण मुक्त हो सकते हैं। तो पूरी प्रोसेस जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के और भी वीडियो आगे देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं, यहाँ पर सबसे पहली बात आपको यह जानना आवश्यक है कि जो बैंक की मैं स्कीम आपको बताने वाला हूँ कि आप पाँच से छह लाख रुपए के लोन को सिर्फ दो से ढाई लाख रुपए में क्लोज कर सकते हैं, तो इसका बेनिफिट सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलता है, मैं सबसे पहले बता दे रहा हूँ, जिनके लोन खाते एन पी ए हो चुके हैं, यानी जिनका लोन खाता एन पी ए चल रहा है, वही लोग बैंक की इस स्कीम का फायदा उठा सकते हैं। जिन लोगों के लोन खाते एन पी ए नहीं है, वो लोग इस स्कीम का फायदा नहीं उठा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर वो कौन सी स्कीम है। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं, बैंकों में एक योजना होती है सेटलमेंट योजना, यानी सेटलमेंट स्कीम। वहां पर जाकर के अपने लोन का सेटलमेंट कर सकते हैं बैंक के साथ, यानी समझौता कर सकते हैं। अब दोस्तों, वहां पर आप बैंक में भी समझौता कर सकते हैं और इसके अलावा दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, अगर आपका बैंक आपसे समझौता करने को तैयार नहीं है तो फिर देश में सरकार सरकार के द्वारा साल में चार बार राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाता है और ये पूरे देश में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन होता है, हर जनपद में होता है। तो हर जिले में आपका जो जहां पर भी जिला न्यायालय होगा उसी के अगल बगल आप देखेंगे तो राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाता है।
उसके लिए आपके पास बैंक से भी नोटिस आता है और जो नज़दीकी पुलिस चौकी या पुलिस थाना होता है वहां से भी नोटिस आता है कि आपके क्षेत्र में आपका लोन एन पी ए चल रहा है काफ़ी लंबे समय से, तो राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन फला दिनांक को है, तो आप वहां पर पहुंच जाइए और अपने लोन का समझौता कर लीजिए। तो दोस्तों इस बार हम आपको बताना चाहते हैं कि राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन ग्यारह मई दो हज़ार चौबीस को किया गया है। जी हाँ दोस्तों, आज तीन मई हो चुकी है, सात से आठ दिन बचे हुए हैं। या तो आपको बैंक की तरफ से या पुलिस की तरफ से नोटिस मिल गया होगा राष्ट्रीय लोक अदालत का, अगर नहीं मिला है तो मिलने वाला होगा। आपको जैसे ही यह राष्ट्रीय लोक अदालत का नोटिस मिल जाए तो आप अपने जिले के राष्ट्रीय लोक अदालत जो कि ग्यारह मई को आयोजित होने वाली है वहां पर पहुंच करके आप अपने लोन का समझौता कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आपका लोन पाँच लाख रुपए बकाया चल रहा है तो अगर आप राष्ट्रीय लोक अदालत में जाएंगे, वहां पर आप अपनी समस्या को जज साहब के सामने रखेंगे कि मेरी आर्थिक स्थिति बहुत खराब है, मैं अपने लोन की अदायगी तो करना चाहता हूं लेकिन मैं किन्हीं कारणों से नहीं कर पा रहा हूं। क्या समस्या आ गई आपके सामने? आपके सामने फसलों में प्राकृतिक आपदा आ गई जिसके चलते आपका लोन बढ़ गया, या फिर कोई ऐसी बीमारी हो गई है घर परिवार के किसी सदस्य को जिसमें आपका पैसा बर्बाद हो गया। जो भी आपकी समस्या है आपको एक एप्लीकेशन में लिख करके ले जाना है कि किस वजह से आपका यह लोन एन पी ए की कैटेगरी में गया है। ये चीज़ आपको लिख करके ले जाना है और जज साहब को आपको दे देना है। वहां पर जब समझौता होगा तो उससे पहले आपसे बोला जाएगा कि आप अपनी समस्या बताइए, तो वही एप्लीकेशन आपको दे देना, उनको बता देना है कि महोदय मेरे पास कुछ पैसा है जिससे मैं अपने लोन की अदायगी कर सकता हूं। तो अगर वहां पर मान लीजिए आपका पांच लाख रुपए का लोन है और वहां पर फिफ्टी परसेंट अमाउंट में आपका समझौता हो जाता है तो आपको सिर्फ ढाई लाख रुपए ही जमा करने हैं, आपका लोन क्लोज हो जाएगा। अब दोस्तों वहां पर जब आप जाएंगे और ढाई लाख रुपए में आपके लोन का settlement होगा तो वहां पर आपको कम से कम दस परसेंट मार्जिन मनी वहीं पर जमा करना होगा। दस परसेंट का मतलब कम से कम पंद्रह बीस हजार रुपए आपको कम से कम वहां पर जमा करना होगा सेम डे। और पंद्रह बीस हजार रुपए आप वहां पर जमा कर देंगे, उसकी आपको रसीद मिल जाएगी। तो ढाई लाख में ये पंद्रह बीस हजार आपके और कम हो गए। अब आपको दो लाख तीस पैंतीस हजार रुपए की व्यवस्था करनी है। आपको नब्बे दिन का समय दिया जाएगा कि अगले नब्बे दिन के अंदर आपको इस दो लाख तीस पैंतीस हजार रुपए को पूरा क्लोज करना है बैंक में जाकर के। तो पूरा अमाउंट आपको जमा करना होगा, दो दो लाख तीस हजार पैंतीस हजार जो भी बचेगा वो आपको नब्बे दिन का आपको समय दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आज आपसे settlement हुआ है तो आज ही आपको जमा करना है। नब्बे दिन यानी तीन माह का आपको समय दिया जाता है। उस तीन माह में अपने इस लोन की अदायगी आपको करनी होगी। अगर आप तीन माह में अपने इस लोन की अदायगी नहीं कर पाते हैं तो फिर आपका जो ये समझौता है वो रद्द माना जाएगा। तो इसलिए आप नब्बे दिन के अंदर बैंक में जा करके अपने इस लोन की पैसे की व्यवस्था कर लीजिए, जो भी बैंक समझौता हुआ है आपका, और आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। बस एक चीज़ का दिक्कत होती है यहाँ पर, जब आप अपने लोन का settlement कर लेते हैं तो आपकी सिबिल में सेटल्ड लिख जाता है, जिससे भविष्य में आपको लोन लेते समय बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको दोबारा से लोन नहीं लेना है उसके लिए तो बहुत अच्छा है, या फिर जिनके घर परिवार के सदस्य थे जिनकी डेथ हो चुकी है, लोन लिया था उन्होंने और उनकी डेथ हो चुकी, तो उनके जो वारिस हैं वो लोग उस लोन की अदायगी कर रहे हैं, तो उस दशा में भी settlement बहुत ही बेहतर है, क्योंकि अब उनकी सिबिल खराब हो या कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जिसके नाम पर लोन होता है सिबिल उसी की खराब होती है।
और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है दोस्तों, जब भी आप अपने loan ka settlement करा रहे हैं, मान लीजिए आपके घर परिवार का कोई सदस्य था जिनकी डेथ हुई है और आप उनके loan ka settlement bank के साथ या फिर कोर्ट के साथ करने गए हैं, तो वहां पर आपसे आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड मांगा जाए तो फिर वहां पर आप अपना मत दीजिएगा, क्योंकि अगर वो आपका आधार कार्ड लगा देंगे तो आपकी सिबिल पर भी इसका बुरा असर पड़ेगा। तो इसलिए आपको अपना आधार पैन नहीं देना है, आपको वहां पर अपना वोटर आईडी दे देना है, अन्य कोई डॉक्यूमेंट मांगते हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस दे देना है, लेकिन आप आधार पैन अपना मत दीजिएगा, क्योंकि आपकी जो सिबिल होती है वो आधार पैन से ही फेच होती है, तो आपको आधार पैन अपना नहीं देता। हालांकि ऐसा होता नहीं है, लेकिन कभी कभार ऐसा भी हो जाता है। तो आपको जो भी व्यक्ति आपके घर में थे जिनका लोन आप अदायगी करने गए हैं, उनका आप आधार या पैन जो भी रखा हो आपके पास, जिनकी डेथ हो गई है, जिनके नाम पर लोन था, उनका आधार पैन जो भी हो आपको लिए जाना है फोटोकॉपी करा करके, और वो बैंक में दे देना है। उनसे बोल देना है कि आप इस लोन को क्लोज कर दीजिए, हम इस loan ka settlement कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपका चालीस से, और दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं जो डेथ वाले केस होते हैं, यानी जो लोग जिनकी मृत्यु हो चुकी है, उनका समझौता तीस से चालीस परसेंट अमाउंट पर ही हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर पाँच लाख रुपए बकाया है तो हो सकता है कि आपका समझौता डेढ़ से दो लाख रुपए में ही हो जाए। वो डिपेंड करता है जो राष्ट्रीय लोक अदालत के आयोजक होते हैं, जो वहाँ पर जज होते हैं, उनके द्वारा देखा जाएगा कि आपकी स्थिति क्या है, उसी के आधार पर आपको अमाउंट निश्चित किया जाता है कि कितना पैसा आप दे पाने में सक्षम है, उतने ही पैसे पर आपका समझौता कर लिया जाता है। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करना, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।